नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राकेस और आप देख रहे हैं GoTo Online तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आधार कार्ड कैसे डाउनलोड करते हैं अगर आपका आधार कार्ड खो गया है आप डाउनलोड करना चाहते हो या फिर आपने किसी बच्चे का नए आधार कार्ड बनवाया था उसको आप डाउनलोड करना चाहते हैं या फिर आपने पुराने आधार कार्ड में कोई करेक्शन कराया है उसको आप डाउनलोड करना चाहते हैं उसको दबा करके हमारी चैनल को सब्सक्राइब करने और साथी साथ बेल नोटिफिकेशन को All पर भी सेलेक्ट करने ताकि इसी तरह की जानकारियां आपको मिलती रहें तो आधार कार्ड को डाउनलोड कैसे करना है तो उसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मुबाइल की स्क्रीन पर तो देखिए मैं आचुका हूँ मुबाइल की स्क्रीन पर और आपको क्या करना है गूगल प्ले स्टोर उपन करना है और गूगल प्ले स्टोर के सर्च बार में टाइप करना है M-Adhar M-Adhar लिखकर के आपको search कर देना है search करने के बाद मैं आपको इस तरह का app नजर आएगा आप इसको install कर लीजिए तो मैं पहले से install किये हुए हूँ मैं इसको कर लेता हूँ open open करने के बाद मैं यहाँ पर आपसे कुछ permissions मागी जाएंगी तो यहाँ पर while using the app इस पर click करेंगे click करने के बाद मैं यहाँ से allow करेंगे allow करने के बाद मैं हम थोड़ा सा wait करेंगे यह process हो रहा है थोड़ी देर wait करने के बाद मैं आपके सामने इस तरह का page open हो जाएगा और नीचे लिखा हुआ है skip तो यहाँ से आप इसको skip कर दीजिए skip करने के बाद मैं इस तरह का page आपके सामने open हो जाएगा आप चाहो तो इसको पढ़ सकते हो नहीं तो नीचे एक button दिया है I consent आपको I consent पर click कर देना है click करने के बाद मैं यहाँ पर English language आ चुकी है यहाँ से कर देना आपको continue continue करने के बाद मैं आपको यहाँ पर mobile number देना है mobile number enter करने के बाद मैं आपको next कर देना है तो मैं mobile number डाल के next कर देता हूं इसके बाद मैं आपके mobile पर एक OTP आएगा और OTP डाल के आप submit कर दीजिए OTP हमारा आ चुका है OTP यहां पर मैं डाल देता हूं, तो मैं देख लेता हूं कितना है हमारा OTP, तो मैं OTP डाल के यहां submit कर देता हूं, OTP हमने डाल दिया है और यहां कर देते हैं submit, submit करने के बाद हम थोड़ा सा wait करेंगे, और इस तरह का page आपके सामने open हो जाएगा, ठीक है, आप यहां पर कर देता हूं, download पर click, अब आपके सामने दो option यहां पर आ चुके हैं, regular आधार और mask आधार, आप किस तरह का आधार डाउनलोड करना चाहते हो, अगर आप regular आधार डाउनलोड करोगे, तो उसमें सारी अंक दिखाई देंगे, बारे अंक जितने होते हैं आधार काड की, यहां पर आधार काड डाउनलोड करने के तीन option दिये गए हैं, आधार नमर, virtual ID, और enrollment ID, अगर आपके पास में आधार नमर है, तो आप आधार नमर डाल कर भी download कर सकते हो, अगर आपके पास में आधार नमर नहीं है, आपने नया आधार काड बनवाया है, तो उसकी virtual ID होगी या फिर enrollment ID होगी, यहां से आप किसी भी detail को भर करके आप आधार काड डाउनलोड कर सकते हो, तो मेरे पास तो आधार नमर है, मैंने अपडेट कर आया है, तो मैं यहां पर आधार नमर पर क्लिक कर देता हूँ, क्लिक करने के बाद में उपर वाले कॉलम में आपको आधार नमर डालना है, नीचे वाले कॉलम में यह CAPTCHA कोड भरना है, तो यहां मैं CAPTCHA कोड भर देता हूँ, जैसे यहां पर लिखा हुआ है, 96 में उपर वाले कॉलम में आधार नमर भरके और request OTP पर क्लिक कर देता हूँ, मैंने यहां पर आधार नमर भर दिया है, और CAPTCHA कोड भर पर क्लिक करता हूं क्लिक करने के बाद में यहां पर मेरे मुवाइल नमर पर एक OTP आएगा और OTP हमारा आचुका है 551.94 मैं डाल देता हूं 551.94 और यहां से कर देता हूं verify verify करने के बाद में यहां पर आपका आधार है वो यहां पर देखिए download हो चुका है तो हमारा आधार कार्ड यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है अब यहाँ पर देखिए open का option मिल चुका है तो हमें यहाँ पर करना है open open करने के बाद में यहाँ पर PDF वीवर्थ पर क्लिक करना है क्योंकि यह PDF के रूप में डाउनलोड हुआ है तो यहाँ पर करते हैं PDF पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए पासवर्ड मांग रहा है तो यहाँ पर देखिए पासवर्ड आपको क्या देना है ध्यान से समझना पासवर्ड आपको क्या डालना है तो आपका जो भी नाम है जैसे मेरा नाम राकेश कुमार है तो आपको क्या करना है अपने नाम के पहले चार अक्षड डालने हैं बड़ी ABCD में यानि Capital Letter में तो मैं यहापर डालता हूँ जैसे R A K E ठीक है चार अक्षड डालने हैं फिर आपको अपनी जन्म तितिकी साल डालनी है तो जैसे मेरा जन्म हुआ है 1970 तो 1970 1970 में यहापर डालूँगा तो मैं डालता हूँ उन्नेश तो नाम के चार अंक और साल डालने के बाद मैं यहाँ पर OK कर देना है OK करते ही यहाँ पर देखिए आपका आधार कार्ड ओपन हो चुका है आप चाहो तो इसका प्रेंट निकलवा सकते हो और आपकी मर्जी है आप कभी भी प्रेंट निकलवा सकते हो क्योंकि यह तो आपके मोबाइल में सेव रहेगा तो इस तरह आप अपने मोबाइल से आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हो वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें फिर मिलता हूँ नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए गुट बाइ